डेट है 16 अक्टूबर 2021। ये सब टॉपिक कवर करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है वन हेल्थ कंसोर्टियम। कंसोर्टियम का मतलब होता है सहायता संघ। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन एक साथ आएंगी और इसमें सहायता करेंगी। किस चीज़ के लिए सहायता करेंगी वो जानेंगे। इसको लॉन्च किसने किया वन हेल्थ कंसोर्टियम को? Ministry of science and technology के अंदर एक विभाग आता है, डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, इसने इसको लॉन्च किया है। ये फर्स्ट वन हेल्थ प्रोजेक्ट है डीबीटी का, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का। इसमें 27 ऑर्गेनाइजेशन आएंगी और इनका नेतृत्व कौन करेगा, लेड कौन कर रहा है इन्हें? ये डीबीटी के अंदर ही एक इंस्टीट्यूट आता है हैदराबाद में, ये institute national institute of animal biotechnology, ये इनको लेड करेगा। One of the biggest one health programme है ये, जो इंडियन गवर्नमेंट ने पोस्ट कोविड नाइन्टीन टाइम्स में लॉन्च किया है। जब से कोविड नाइन्टीन आया है उसके बाद कोई बहुत बड़ा हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रोग्राम लॉन्च किया है, उनमें से एक है ये one health project, one health consortium बोलो या वन हेल्थ प्रोजेक्ट बोलो। ये प्रोग्राम में किया क्या जाएगा, इसमें देखो जो बैक्टीरिया या वायरल या पैरासाइट से इन्फेक्शन होते हैं, बीमारियां होती हैं, जूनोटिक बीमारियां, जूनोटिक डिसीज, जूनोटिक डिसीज उनको बोलते हैं, जो एनिमल से, पशुओं से आ जाती हैं ह्यूमन में, ऐसी बीमारी को बोलते हैं जूनोटिक डिसीज, जूनोटिक बीमारी। तो इनकी सर्विलेंस की जाएगी और इनकी जांच की जाएगी, ऐसे पैथोजेंस की, ऐसे रोगाणुओं की। इनमें देखो डायग्नोस्टिक जो टेस्ट वगैरह किए जाएंगे, एडिशनल मेथोडोलॉजी डेवलप की जाएंगी जिसके जरिए इन डिसीज का पता लगाया जा सके। नेक्स्ट टॉपिक है यूफिल। यूफिल देखो एक ऐसा एप्लीकेशन सिस्टम है, ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके जरिए आप जब अपनी गाड़ी में या बाइक में पेट्रोल पंप पे फ्यूल भरवाने जाते हो, पेट्रोल डीजल कुछ भी भरवाने जाते हो अपनी कार गाड़ियों में, तो आपको पैसे देने पड़ते हैं वहाँ पे, तब भरवाते हो। लेकिन ये एक ऐसा सिस्टम है, पैसे तो देने पड़ेंगे आपको इसमें, लेकिन ऑलरेडी पहले ही आप प्री पेमेंट कर दोगे, पहले ही पेमेंट कर दोगे, और जब आप पेट्रोल पंप पे जाओगे वो आपका एक कोड होगा, स्कैन करेगा और आपका पेट्रोल भर देगा। मान लो आपने हज़ार रुपये पेमेंट किए, आपने हज़ार का भरवा लिया तो ठीक है। अगर आपने मान लो पाँच सौ रुपये का ही भरवाया, आपका मन चेंज हो गया, तो पाँच सौ रुपये का आपने पेट्रोल भरवाया अपनी गाड़ी में, तो बाकी के जो पाँच सौ रुपये आपके अकाउंट से कटे थे वो वापस जो आपके अकाउंट से कटे थे वापस आपके अकाउंट में आ जाएंगे। तो ऐसा ये सिस्टम लॉन्च किया है। ये पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, एक कंपनी है भाई साहब ये, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये ministry of petroleum and natural gas के अंदर काम करती है। इसने अभी लॉन्च किया है यूफिल। ये डिजिटल कस्टमर एक्सपीरियंस सर्विस होगी, इसमें टाइम, टेक्नोलॉजी, ट्रांसपेरेंसी का यूज होगा। इसमें 65 सिटीज़ में अभी इंडिया में लॉन्च किया है, बाद में देखो ये पूरी कंट्री में लॉन्च कर दिया जाएगा। ये टेक्नोलॉजी कस्टमर को प्रोवाइड करती है फ्यूल को कंट्रोल करने के लिए, as well as touchless, touchless pre payment solution. Touchless का मतलब कोई टच नहीं करना, किसी को पैसे नहीं पकड़ाने, आप पेमेंट कर दोगे ऑनलाइन, एक तरह से ऑनलाइन पेमेंट, पहले पेट्रोल पंप से पहले ही आपने पहुंचने से पहले ही पेमेंट कर दी।
तो इसमें जो मैनुअल इंटरवेंशन होती है पॉइंट ऑफ सेल की, आप कार्ड देते हो, पैसे कटवाते हो या पेटीएम करते हो, ये सब खत्म हो जाएगी। आप पहले से ही भर दोगे, पेट्रोल पंप पे जाओगे, पैसे नहीं देने पड़ेंगे, पहले से ही पेमेंट कर दी, एक स्कैन होगा, वो स्कैन करेगा और आपका पेट्रोल भर जाएगा। नेक्स्ट सिस्टम है युद्ध अभ्यास, सिस्टम नहीं टॉपिक, एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास 2021। ये देखो यूएस और इंडिया के बीच में एक एक्सरसाइज होती है और साल में दो बार होती है, तो बाई एनुअल एक्सरसाइज है ये। बाई एनुअल का मतलब होता है जब कोई भी इवेंट साल में दो बार होता है, बाई एनुअल इवेंट है, बाई एनुअल एक्सरसाइज है ये। अभी 2021 में अक्टूबर में ये 15 अक्टूबर से 29 अक्टूबर तक चलेगी ये, और अलास्का में हो रही है। अलास्का कहाँ पे है? अलास्का देखो, ये आप देख रहे हो वर्ल्ड मैप, यहाँ पे अपना ये आप देख रहे हो America, United State of America, और ये भी देखो यूएस का एक पार्ट है अलास्का, ये अलास्का में हो रही है यहाँ पे। इससे पहले देखो ये हुई थी फरवरी में, फरवरी में कहाँ पे हुई थी? इंडिया में हुई थी। फरवरी में इंडिया में हुई थी, राजस्थान में, बीकानेर जो स्टेट है राजस्थान का, वहाँ पे हुई थी। और सेवनटीन्थ एडिशन हो रहा है इसका, और ये एक बार इंडिया में होती है और एक बार यूएसए में होती है अल्टरनेटिवली। इसमें दोनों की मिलिट्री पार्टिसिपेट करती हैं और ट्रेनिंग वगैरह में कोऑपरेट करती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है Vishwakarma Vatika and Hunar Haat. Ministry of minority affair ने ये अनाउंस किया है कि जो हुनर हाट होते हैं ना, हुनर हाट, हुनर हाट मान लो आप एक तरह से मार्केट है, जैसे कभी आप मेले में गए हो, मेला लगता है, ऐसी एक मेला लग रहा है, मान लो फेयर लग रहा है, उस फेयर में बहुत सारे आर्टिजन, आर्टिजन होते हैं ना, आर्टिजन जो मान लो कुछ हाथों से चीज़ बनाते हैं, हैंडी में है मतलब हैंडमेड प्रोडक्ट बनाते हैं, या कोई और क्राफ्टमैन है, कोई भी है भाई सब, कारपेंटर हो सकता है, लोहार हो सकता है, या फिर खाती हो सकता है, या कोई भी अपना हाथ से कोई चीज़ बनाता है, लकड़ी से बना रहा है, या मान लो कोई हाथ से स्वेटर बुन रहा है, ऐसी हैंडमेड प्रोडक्ट वगैरह जो होते हैं, जो विलेज एरियाज में बनाते हैं या शहरों में कहीं पे भी, ऐसी प्रोडक्ट को इसमें प्रमोट करना है। तो ये हुनर हाट के अंदर ही विश्वकर्मा वाटिका बनाई जाएंगी। इनका ऑब्जेक्टिव यही है, जो ट्रेडिशनल स्किल्स हैं आर्टिजन की, हमारी जो परंपरा चलती आ रही है स्किल्स हैं, कोई कलाकार है, क्राफ्ट्समैन है, कोई चीज़ बनाता है, उसको प्रमोट किया जाएगा। विश्वकर्मा वाटिका देखो फर्स्ट खोली जाएगी कहाँ पे? उत्तर प्रदेश की जो रामपुर एक जगह है, वहाँ पे पहला विश्वकर्मा वाटिका खोला जाएगा। ये इनॉग्रेट किया जाएगा एजुकेशन मिनिस्टर और स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं जो, उनके द्वारा 16 अक्टूबर यानी कि आज 2021 को ये इनॉग्रेट किया जाएगा, आरंभ किया जाएगा। इनॉग्रेट का मतलब होता है आरंभ करना। इसमें देखो कोई प्रोफिशिएंट क्राफ्ट्समैन है, प्रोफिशिएंट का मतलब कोई निपुण क्राफ्ट्समैन है, कोई स्कल्पचर है, स्कल्पचर बोलते हैं मूर्ति बनाने वाले को, स्टोन मेजन है, कोई पत्थर की कोई चीज़ बनाता है, ब्लैक स्मिथ है, लोहार है भाई साहब, लोहे की कोई चीज़ बनाता है, कारपेंटर जो लकड़ी की चीज़ बनाता है, या फिर कोई पॉटर है जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, ऐसे कोई कलाकार है, आर्टिजन है, इन सबको प्रमोट किया जाएगा कि ये अपने प्रोडक्ट यहाँ पे लेके आते हैं और इनको देखो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट से लिंक किया जाता है। मतलब कोई मान लो यहाँ पे फेयर लग रहा है, कोई भी आ सकता है, या इंटरनेशनली कोई भी फॉरेन से विदेशी आ सकते हैं, माल खरीद सकते हैं, यहाँ से इनका सामान खरीद सकते हैं, या अपने देश से यहाँ से आते हैं। जैसे फेयर में आप मेले में जाते हो, इस तरह से इसमें एक्टिविटी वगैरह होती है। तो ये हुनर हाट क्या है? हुनर हाट भी देखो यही है, हैंडीक्राफ्ट वगैरह है, ट्रेडिशनल कोई प्रोडक्ट है माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ का। इसमें ये याद रखना, माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ का कोई भी प्रोडक्ट है वो यहाँ पे शोकेस किया जाएगा। ये हुनर हाट है माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के लिए। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर ही इसको इम्प्लीमेंट करती है, यही ऑर्गेनाइज करती है। ये एक स्कीम है उस्ताद स्कीम। उस्ताद स्कीम के अंदर ये हुनर हाट बनाए जाते हैं, ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, समय समय पर ये ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। जैसे मेले लगते हैं साल में एक दो बार, ऐसे ही हुनर हाट ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। उस्ताद स्कीम का मतलब है upgrading the skills and training in traditional arts and crafts for development. ये आर्टिजन पार्टिसिपेट करते हैं इसमें, नेशनल या इंटरनेशनल मार्केट से लिंक किया जाता है इन्हें हैंडमेड प्रोडक्ट के जरिए, मतलब हुनर हाट के जरिए इनका जो इंडिजिनस हैंडमेड प्रोडक्ट है उनके लिए मार्केट प्रोवाइड की जाती है। इंडिजिनस का मतलब होता है हमारे देश में जो बनाई हुई होती है, इसमें उनको एक तरह से एम्पावरमेंट मिलता है और एम्प्लॉयमेंट मिलता है आर्टिजन को, उनकी इनकम जनरेट होती है, अपना सामान बेचते हैं। तो यही था इसमें। नेक्स्ट टॉपिक है तियानमान स्क्वायर मैसेकर। मैसेकर का मतलब होता है हत्याकांड, और तियानमान स्क्वायर एक जगह है चाइना में, चाइना की कैपिटल है बीजिंग, बीजिंग के पास है तियानमान स्क्वायर। वहां पे देखो 1989 के लगभग यहाँ पे एक हत्याकांड हुआ था, बहुत सारे लोगों को मार दिया था। तो ये अभी वहां पे तियानमान स्क्वायर में एक स्टैचू बनाया हुआ है, स्टैचू, स्टैचू का नाम है तियानमान स्क्वायर मैसेकर स्टैचू या pillar of shame statue. Shame का मतलब होता है शर्मिंदा करना, स्टैचू आप जानते हो कोई मूर्ति। तो यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग, हांगकांग की एक यूनिवर्सिटी है, उसने ऑर्डर दिया है कि जो ये स्टैचू है इसको हटाया जाए, इसको हटाया जाए, इसलिए न्यूज में है। ये है भाई साहब statue, pillar of shame statue बोल लो या तियानमान स्क्वायर मैसेकर स्टैचू बोल लो। ये पिलर ऑफ सेम स्टैचू देखो 4 जून एटीन, 1989 की याद दिलाता है, क्योंकि यहाँ पे हत्याकांड हुआ था और इसको जो चाइनीज अथॉरिटी है 4 जून का इंसिडेंट बोलती है। इंसिडेंट का मतलब होता है एक तरह से कोई भी घटना। यहाँ पे 50 बॉडीज का स्टैचू बनाया हुआ है, शोकेस करता है, क्योंकि देखो इस दिन चाइनीज ट्रुप्स ने, चाइनीज जो है आर्मी वगैरह यहाँ पे ट्रुप्स हैं, सैनिक हैं, उन्होंने बहुत सारे लोगों को मार दिया था। वो स्टूडेंट थे, छात्र थे, स्टूडेंट थे, वो प्रोटेस्ट कर रहे थे, विद्रोह कर रहे थे। किस लिए कर रहे थे, क्या है ये तियानमेन स्क्वायर मैसेकर? यहाँ पे 4 जून 1989 को यहाँ पे कुछ प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्टर थे। प्रो डेमोक्रेसी का मतलब है वो लोकतंत्र चाह रहे थे, वो चाह रहे थे हांगकांग में प्रोटेस्ट कर रहे थे, हांगकांग में डेमोक्रेसी आए, लोकतंत्र आए, लोकतंत्र की डिमांड कर रहे थे। उस टाइम में हांगकांग था ब्रिटिश के, ब्रिटिश के कंट्रोल में। तो ये यहाँ पे चाइनीज ट्रूप्स में जब ये तियानमेन स्क्वायर के सामने मतलब यहाँ पे जगह पे ये प्रोटेस्ट कर रहे थे, विद्रोह कर रहे थे, तो चाइनीज ट्रूप्स ने गोलियाँ चला दी इन पे, मार दिया इनको। हंड्रेड्स ऑफ, देखो जो यहाँ पे अथॉरिटी बताती हैं वो तो कहती हैं कि यहाँ पे सिर्फ सैकड़ों पर्सन मरे थे, लेकिन बहुत कहते हैं कि थाउजेंड भी मरे थे। तो इसलिए ये कहा जाता है कि अगर हज़ारों नहीं मरे थे, कम से कम सैकड़ों लोग यहाँ पे मारे गए थे उस टाइम पे। उसके बाद देखो 1997 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हांगकांग को चाइना को दे दिया और चाइना अभी रूल करता है हांगकांग को वन कंट्री टू सिस्टम के अंदर। ये चाइना आप देख रहे हो यहाँ पे चाइना, और यहाँ पे है ये हांगकांग, ये पार्ट है हांगकांग। हांगकांग अभी चाइना के ही कंट्रोल में है, चाइना कंट्रोल करता है। और ये कभी-कभी डिमांड करते हैं, यहाँ पे डेमोक्रेसी की डिमांड करते हैं कि हमें इंडिपेंडेंटली रूल करना है। नेक्स्ट टॉपिक है border security force jurisdiction extended. सब जानते हो आप बीएसएफ क्या है, एक पैरामिलिट्री फोर्स है हमारी, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। कहाँ कहाँ पे ये तैनात रहती है? जो इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर है ना, इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर, ये देखो यहाँ पे ये इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है, राजस्थान, पंजाब, कश्मीर, यहाँ ये तैनात रहती है बीएसएफ। और जो बांग्लादेश बॉर्डर है, इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर, वहाँ पे भी तैनात रहती है बीएसएफ। देखो पैरामिलिट्री फोर्स कई हमने बनाई हुई है, बीएसएफ है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स पाकिस्तान और चाइना, पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर पे। और जो चाइना और इंडिया के बॉर्डर पे तैनात रहती है उसे बोलते हैं आईटीबीपी, इंडो तिब्बतन फोर्स। जो फोर्स हमारी रहती है या नेपाल और भूटान, उसे बोलते हैं एसएसबी, एसएसबी सशस्त्र सीमा बल। और जो यहाँ पे रहती है म्यांमार के बॉर्डर पे, उसे बोलते हैं असम राइफल। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट हमने पैरामिलिट्री फोर्स बनाई हुई है, उनका अलग अलग नाम दिया हुआ है। तो ये बीएसएफ है, पाकिस्तान और बांग्लादेश बॉर्डर पे तैनात रहती है, सुरक्षा करती है हमारे देश की। इसका अभी जो दायरा है, जुरिस्डिक्शन है, इसकी जो अथॉरिटी पावर थी वो इंक्रीज कर दी है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने, अभी ये नोटिफिकेशन जारी किया है। पंजाब, वेस्ट बंगाल और असम में इनका जुरिस्डिक्शन 50 किलोमीटर तक बढ़ा दिया है। देखो ये अपना जैसे हिंदुस्तान है, एक सेकंड रुको भाई साहब, मैं इनको ना ख़त्म कर लेता हूँ एक बार। ये अपना जैसे हिंदुस्तान आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखो किस चीज़ की बात कर रहे थे हम, जुरिस्डिक्शन की। तो ये पाकिस्तान के बॉर्डर पे जैसे बीएसएफ तैनात है, तो पाकिस्तान बॉर्डर से यहाँ पे इंडिया में ये बीएसएफ है, इंडिया के तरफ 15 किलोमीटर तक का इसका जुरिस्डिक्शन था। 15 किलोमीटर के अंदर अंदर ये तैनात रहती थी, 15 किलोमीटर तक लेके और ये बॉर्डर तक, और यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करती थी। यहाँ इसको फुल पावर थी 15 किलोमीटर के अंदर अंदर।
यहाँ पे ये कुछ भी कर सकती है भाई साहब, किसी का जब्त कर सकती है, किसी को चेकिंग कर सकती है, किसी पे शक है उसे गिरफ्तार कर सकती है। बीएसएफ का ये पावर है यहाँ पे। लेकिन अभी ये इंक्रीज कर दिया इसकी पावर, पहले सिर्फ 15 किलोमीटर तक थी इंडिया के अंदर, अब ये बॉर्डर से 50 किलोमीटर के अंदर कर दी है। कहाँ कहाँ पे की है ये? पंजाब, वेस्ट बंगाल और असम में। मिनिस्ट्री ने जारी किया है जो गुजरात में है, पहले 80 किलोमीटर था, था इसका दायरा, 80 किलोमीटर तक अंदर तक बॉर्डर से, लेकिन वो घटा दिया, वो 50 किलोमीटर तक कर दिया। ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स देखो, एक बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स एक्ट बना हुआ है 1968 का, उसके अंदर इसको पावर दी हुई है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को, उसके अंदर से पावर ड्राइव करती है इस एक्ट के थ्रू, पूरी पावर है इसको। पहले देखो इसको थी 15 किलोमीटर के दायरे तक सर्च की, सीजर की, अरेस्ट की, किसी को अरेस्ट भी कर सकती है, किसी के घर में घुस के सर्च भी कर सकती है, फुल पावर है इसके पास। लेकिन अब ये 50 किलोमीटर तक कर दी है, पहले 15 तक थी। 2014 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इसका दायरा और बढ़ा दिया था। मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय, इसके अंदर भी ये इसका मतलब पावर है, यहाँ भी एक सर्च कर सकती है। गुजरात में, राजस्थान में, Punjab, West Bengal, Assam border areas में सब में इसकी पावर है। एक तो ये 1968 68 का जो एक्ट है बीएसएफ का एक्ट, उसके अंदर इसको पावर दी हुई है। और कुछ ये एक्ट भी बनाए हुए हैं, जैसे सीआरपीसी है हमारा, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, और एक है passport entry into India act 1920, एक passport act 1967, NDPS act, arms act, custom act, ये कुछ और लॉ हैं जिनके अंदर इनको बीएसएफ को पावर दी हुई है, इनसे भी ये ड्राइव करती है अपनी पावर। नेक्स्ट है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट। अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए आया, एक सुप्रीम कोर्ट के जज हैं रोहिंटन एफ नारीमन, ये वही जज हैं जिन्होंने सेक्शन 66 ए को क्वेस्ट किया था। क्वेस्ट का मतलब है इसको रिमूव कर दिया था। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है टू थाउजेंड, मतलब ये इंफॉर्मेशन एक्ट टेक्नोलॉजी एक्ट है 2000 का, 2000 में बना था। इस एक्ट में से सेक्शन 66 ए को 2015 में हटा दिया था, रिमूव कर दिया था इस जज ने। इसी जज ने अभी दोबारा से अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट को बताया है कि ये ड्रैकोनियन लेजिस्लेशन है, मतलब बहुत ही खतरनाक कानून है। लेजिस्लेशन का मतलब होता है लॉ या कानून, बहुत ही खतरनाक कानून है, तो इसकी स्क्रूटनी की जाए। स्क्रूटनी का मतलब होता है जांच की जाए दोबारा से, ये कोर्ट ने बोला है। कोर्ट ने कहा है कि जो ये आईपीसी में इंडियन पिनल कोड है, जो ये सेक्शन है 124 ए, इसको भी स्ट्राइक डाउन करना चाहिए। स्ट्राइक डाउन का मतलब है कि इसे भी हटाओ, रिमूव करो, क्योंकि ये भी सेडिशन को क्रिमिनलाइज करता है। सेडिशन का मतलब होता है राजद्रोह, राजविद्रोह, राजद्रोह बोलते हैं इसको हिंदी में, सेडिशन। तो ये अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट है, ये भी ऑफेंसिव पार्ट है इसका, ये भी तो इनको हटा देना चाहिए और इनको स्क्रूटनाइज करना चाहिए, ये इसलिए न्यूज में आया। तो ये एक्ट है क्या, ये जानना जरूरी है हमारे लिए। इसमें हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे बहुत ही छोटे रूप में। अगर आपको पूरे अच्छे से इसको पढ़ना है, जानना है, तो या तो आप गूगल पे सर्च करिए, वहाँ पे पढ़िए। अगर गूगल पे नहीं पढ़ना है तो पॉलिटी की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे लेक्चर बनाया हुआ है इसका पूरा डिटेल में, वहाँ से पढ़िए। तो हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे।
1967 में इसको पास किया गया अनलॉफुल एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए। अनलॉफुल एक्टिविटीज़ का मतलब है जो कानून से बाहर कोई ऐसी गतिविधियाँ हैं जो कानून के विरुद्ध हैं, इलीगल एक्टिविटीज़ हैं, उनको रोकने के लिए हमारे इंडिया में ये एक्ट एब्सोल्यूट पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को। सेंट्रल गवर्नमेंट जिसको भी सेंट्रल गवर्नमेंट समझे कि ये अनलॉफुल एक्टिविटी है, ये इलीगल एक्टिविटी है, अवैध गतिविधियाँ हैं, उसको ऑफिशियल गजेटी में नोटिफिकेशन जारी कर देगी, एक नोटिस निकाल देगी और कह देगी ये इलीगल एक्टिविटी और उस आदमी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा जो भी अनलॉफुल एक्टिविटी करेगा। ये सेंट्रल गवर्नमेंट को डिस्क्रिशनरी पावर देता है एक तरह से। इसमें डिफाइन नहीं किया हुआ कि अनलॉफुल एक्टिविटीज हैं क्या, जो सेंट्रल गवर्नमेंट समझ लेगी वो ही अनलॉफुल एक्टिविटी है। एक इसका ये ड्रॉबैक है, यानी कि एक कमी है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास डिस्क्रिशनरी पावर है, इसमें अनलॉफुल एक्टिविटी को डिफाइन नहीं किया हुआ। इसमें डेथ पेनल्टी और लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा है, हाईएस्ट पनिशमेंट है, मतलब अगर किसी को ज़्यादा से ज़्यादा सजा दे सकते हैं तो क्या फांसी की सजा भी दी जा सकती है इसमें, और आजीवन कारावास की सजा भी दी जा सकती है। इसमें देखो इंडियन या हो फॉरेन नेशनल, चाहे इंडिया का नागरिक हो चाहे कोई विदेशी नागरिक हो, इंडिया में कोई भी अपराध करता है उसको सजा दी जा सकती है, कोई भी अनलॉफुल एक्टिविटी करता है, चाहे वो इंडिया में रह के क्राइम करता हो इंडिया का आदमी, चाहे इंडिया का आदमी बाहर रह के क्राइम करता हो फॉरेन लैंड पे, विदेशी विदेश में चला गया वहां पे कोई अपराध कर रहा है और वो अनलॉफुल एक्टिविटी में आ रहा है तो भी इसमें सजा दी जा सकती है उसको। यूआपा एक्ट में देखो ये भी है, जब भी मान लो पुलिस ने आपको गिरफ्तार किया, अरेस्ट किया किसी आदमी को, ए आदमी को, तो पुलिस को 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ता है उसे, जज के सामने, डिस्ट्रिक्ट जज के सामने करेगा, मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेगा उसको 24 घंटे के अंदर अंदर। ये हमारे संविधान में भी दिया हुआ है भाई साहब, और ये हमारे कानून में भी दिया हुआ है, कई सारे एक्ट हैं। तो ये 180 डेज का उसके पास इस एक्ट के अंदर, देखो इस एक्ट के अंदर ये है कि उसे 180 डेज का मैक्सिमम टाइम दिया जाता है पुलिस को कि वो चार्ज शीट फाइल करने के लिए 180 डेज है। चार्ज शीट का मतलब है कि उसे इन्वेस्टिगेट करने के बाद, जांच करने के बाद कि हाँ इसने इलीगल एक्टिविटी की है, अपराध किया है, क्राइम किया है, जो इस पर आरोप लगे हैं, उसकी जांच करने के बाद उसे कोर्ट में फाइल करना पड़ता है चार्ज शीट। फिर कोर्ट में केस चलता है, कोर्ट उसे सजा देगी, जो भी उसने उल्लंघन किया, कोई वायलेशन किया किसी कानून का, उसके हिसाब से सजा देता है कोर्ट। पुलिस का बस इन्वेस्टिगेशन का काम होता है। तो इन्वेस्टिगेशन का टाइम इसमें 180 डेज का है, चार्ज शीट वो 180 डेज तक फाइल कर सकता है और इसे आगे बढ़ाया भी जा सकता है, एक्सटेंड भी किया जा सकता है 180 डेज को। 2019 में इसमें अमेंडमेंट किए, कुछ संशोधन किए, उसमें ये संशोधन किए, डायरेक्टर जनरल हैं जो इन, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है एक, ये टेररिस्ट एक्टिविटीज़ वगैरह का ये छानबीन करती है हमारे देश में, नेशनल इन्वेस्टिगेटर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। इसके डायरेक्टर जनरल जो होते हैं उनको पावर है, वो इन्वेस्टिगेटिंग, इन्वेस्टिगेशन के दौरान जब जांच की जा रही है उसके दौरान किसी की भी प्रॉपर्टी, मतलब जिस पे जांच की जा रही है, जिसने अनलॉफुल एक्टिविटी की है, उसकी प्रॉपर्टी को सीज कर सकते हैं, जब्त कर सकते हैं उसकी प्रॉपर्टी को। ये एक्ट में एम्पावर करता है जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के इंस्पेक्टर या उससे अबव लेवल के अधिकारियों, ऑफिसर हैं, वो जांच कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं टेररिज्म के रिगार्डिंग। कोई मान लो गतिविधियां किया, आतंकवादी गतिविधियां, उसके खिलाफ इंस्पेक्टर से लेके अबव लेवल के अधिकारी जांच कर सकते हैं। लेकिन अगर स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट के कोई अधिकारी है, जैसे मान लो डीएस जांच करना हो तो डीएसपी, कम से कम डीएसपी लेवल का अधिकारी जांच करेगा। डीएसपी बोलते हैं या एसीपी भी बोलते हैं, डेप्यूटी सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस या ACP assistant commissioner of police बोलते हैं। तो इस लेवल के अधिकारी जांच करते हैं उससे अबव लेवल के, और डीएसपी से छोटा होता है इंस्पेक्टर लेवल वैसे, लेकिन निया को पावर दी गई है कि उसका इंस्पेक्टर या उससे अबव लेवल के अधिकारी भी जांच कर सकते हैं। ये 2019 में अमेंडमेंट किए गए थे इस एक्ट में 1967 के में। और इससे पहले देखो जो 1967 का एक्ट था उसमें केवल किसी ऑर्गेनाइजेशन को, किसी संस्था को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया जा सकता था, किसी इंडिविजुअल को नहीं किया जा सकता था, एक आदमी को कि एक आदमी आतंकवादी ऐसे घोषित नहीं किया जा सकता था। लेकिन इसमें संशोधन किया अमेंडमेंट 2019 में, और अब किसी इंडिविजुअल आदमी को भी, एक आदमी को भी आतंकवादी घोषित किया जा सकता है, टेररिस्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। दिल्ली हाई कोर्ट ने देखो इसके कुछ सेक्शन को डिफाइन किया है यूआपा एक्ट के। जून 2021 में ये वर्डिक्ट आया। सेक्शन 15 को अनलॉफुल एक्टिविटीज से जो डील करता है इस एक्ट में है, जो 1967 के एक्ट में है सेक्शन 15। इसके सेक्शन 15, 17, 18 के बारे में बोला है। सेक्शन 15 ये बोलता है कि टेररिस्ट एक्ट का कोई भी अपराध करता है उसके बारे में ये सजा देता है। 17 ये बोलता है अगर कोई टेररिस्ट एक्ट कमिट करने के लिए फंड देता है, पैसा देता है, खुद नहीं करता कोई गतिविधियां लेकिन पैसा देता है किसी को करने के लिए, तो ये सेक्शन 17 उसको सजा देता है। सेक्शन 18 में ये बोलता है अगर कोई कॉन्स्पिरेसी में शामिल है, कोई टेररिस्ट एक्ट की करने की षड्यंत्र में शामिल है, तो इसको पनिशमेंट देता है ये सेक्शन 18, उसे अपराध डिक्लेयर कर देता है। कोर्ट ने लेकिन ये बोला कोई भी टेररिस्ट एक्ट है उसको लाइटली यूज नहीं करना चाहिए, एक्सट्रीम सिचुएशन में ही उसको यूज किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं है मान लो किसी ने छोटी मोटी अनलॉफुल एक्टिविटी की उसको आप टेररिस्ट एक्टिविटी बता रहे हो और इस यूआपा एक्ट का यूज कर रहे हो। ये गवर्नमेंट के लिए आदेश दिए हाई कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट भी ये अपने एक केस में बोल चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था हितेंद्र विष्णु ठाकुर केस में कि यूआपा एक्ट को नॉर्मली यूज नहीं करना चाहिए गवर्नमेंट को, एक्सट्रीम सिचुएशन में यूज करना चाहिए जब उसको लगे हाँ कोई टेररिस्ट एक्टिविटी है, कोई आतंकवादी गतिविधियां है, नहीं तो और भी बहुत सारे एक्ट हैं हमारे देश में, उनको यूज करना चाहिए इसके जगह पे। तो यही थे आज के टॉपिक।